नमो नमः। आज की कक्षा में हम रुचिरा भाग वन का तेरहवां पाठ पढ़ेंगे, जिसका नाम है विमानयानम रचयाम। इस लेसन में छोटे छोटे बच्चे विमान बनाने की बात करते हैं। कहते हैं कि हम विमान बना के नीले स्वच्छ आकाश में उड़ेंगे और तरह तरह के तारों को और सूर्य, चंद्र, बृहस्पति आदि ग्रहों की गणना करेंगे आदि आदि, इन सब बातों की बात करते हैं। तो चलिए देखते हैं इस लेसन में क्या है। ये पद्य रूप में पाठ है, डॉक्टर विश्वास के द्वारा लिखा हुआ है। चलिए पढ़ते हैं। राघव माधव सीते ललिते विमानयानम रचयाम, नीले गगने विपुले विमले वायु विहारम करवाम। राघव माधव सीते ललिते, ये चारों नाम हैं, उनके आप दोस्त हैं। तो राघव माधव सीते ललिते विमानयानम रचयाम रचयाम, आओ हम सब मिलकर एक विमान रचयाम मतलब बनाएं। नीले गगने, नीले गगन, विपुल स्वच्छ, विमले मतलब विपुल विशाल, विमले माने स्वच्छ, वायु विहार विहारम वायु विहार करें यानी कि वायु की सैर करवाम करें अर्थात आकाश में यात्रा करें। मतलब इसका ये है कि हे राघव माधव सीता ललिता, आओ हम सब एक विमान बनाएं, नीले स्वच्छ विशाल आकाश में वायु विहार करें यानी कि वायु की वायुयान की सैर करें अर्थात आकाश में यात्रा करें। उन्नत वृक्षम तुंगम भवनम क्रांतावकाशम खलु याम कृत्वा हिमवंतम सोपानम चंद्रलोक प्रविशाम। इसका मतलब है उन्नत वृक्ष मतलब बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे वृक्ष, तुंग भवनम, तुंग मतलब ऊंचे भवन, विशाल भवन को क्रांत अवकाशम खलुयाम पार करके आकाश में चलें। क्रांत आकाशम खलुयाम, खलुयाम मतलब इनको पार करके आकाश में चलें। फिर कृत्वा हिमवंत सोपानम, हिमवंत बर्फ को या हिमालय को, सोपान मतलब सीढ़ी बनाकर, सोपान सीढ़ी बनाकर चंद्रलोकम प्रविशाम, चंद्रलोक में प्रवेश करें या चंद्रलोक की यात्रा करें। अर्थात ऊँचे पेड़ों को, ऊँचे भवन को पार करके आकाश में चलें। बर्फ को मतलब हिमालय को सीढ़ी बनाकर चंद्रलोक की यात्रा करें, चंद्रलोक में प्रवेश करें। समझ में आया आपको? फिर देखिए तीसरा क्या है, शुक्रश्चंद्रा सूर्यो गुरुरिति ग्रहान ही सर्वान गणयाम विविधा सुंदर ताराश्चित्वा मौक्तिक हारम रचयाम। अर्थात शुक्र, चंद्र, सूर्य, गुरु इति, ये सब ग्रहों के नाम हैं। शुक्र, चंद्र, सूर्य, बृहस्पति या गुरु आदि सभी ग्रहान ही सर्वान गणयाम, सभी ग्रहों की गणना करें। चल के आकाश में सभी ग्रहों की गणना करें। और विविधा अनेक प्रकार के सुंदर ताराश्चित्वा, अनेक प्रकार के सुंदर तारों को चित्वा माने चुनकर, मौक्तिक हारम रचयारम, मोतियों का हार रचयाम मतलब बनाएँ। अर्थात शुक्र, चंद्र, सूर्य, बृहस्पति आदि ग्रहों की की गणना करें। अनेक प्रकार के विविधा सुंदराश्चित्वा, अनेक प्रकार के तारों को चुनकर मोतियों का मौक्तिक हारम, मोतियों का हार रचयाम बनाएँ। ठीक है। अम्बुदमालाम अंबरभूषाम आदायैव ही प्रतियाम दुखित पीड़ित कृषिक जनानाम ग्रहेषु हर्षम जनयाम। अब अम्बुद माने होता है बादल, मालायाम तो अम्बुद मालायाम बादलों की माला को, अंबर भूषणाम, अंबर माने आकाश, आकाश की आभूषणाम शोभा को, आदायैव ही प्रतियाम को लेकर ही लौटें, प्रतियाम मतलब वापस लौटना। तो बादलों की माला को, आकाश की शोभा को लेकर ही वापस लौटे। दुखित पीड़ित कृषिक जनानाम, कृषिक माने जो किसान हैं, दुखी हैं, जो किसान दुखी और पीड़ित हैं, उनकी ग्रहेषु हर्षम जनयाम, उनके घरों में हम खुशियाँ उत्पन्न करें, अर्थात उनके घरों में हम खुशियाँ लाएँ। अर्थात क्या हुआ, बादलों की माला को, आकाश की शोभा को लेकर ही लौटें। दुखी और पीड़ित किसान के घरों में हम खुशियाँ उत्पन्न करें, अर्थात खुशियाँ उनके घरों में खुशियाँ लेकर ही लौटें। ठीक, समझ में आया आपको?
अब इसका अभ्यास कार्य करिए। क्या दिया हुआ है? सबसे विमानयानम हवाई जहाज़, रचयाम बनाएँ, विपुले विशाल विस्तृत आकाश में, विमले निर्मल या स्वच्छ क्लियर, वायु विहारम वायु आकाश में यात्रा, वायु यात्रा। फिर उसके बाद है करवाम मतलब करें, उन्नत वृक्ष ऊँचे ऊँचे वृक्ष, तुंगम ऊँचा, क्रांतवा पार करके, अंबरभूषणाम आकाश की शोभा को, प्रतियाम लौटें, जनयाम उत्पन्न करें, आवाय लेकर। ठीक है, इंग्लिश में भी दिया हुआ है, आप इंग्लिश में भी इसको समझ सकते हैं। सबसे पहला पहला अभ्यास कार्य है कि पाठ के दिए हुए गीत को सस्वर गायन करें। इसको आप पढ़ें और गाएँ, जो ये पाठ दिया गया है, जिससे कि आपको ये पूरा याद हो जाए। फिर दूसरा है कोष्ठकांतर्गतेषु शब्देषु तृतीया विभक्तिं योजित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। मतलब जो कोष्ठक में ये दिए हुए हैं ये चीज़ें, इनको तृतीया विभक्ति में बना करके भरना है। अब तृतीया विभक्ति में क्या आता है? एन एन करके आता है। तो देखिए अब कैसे होगा। एक आप एक बना के लिखा हुआ है कि नभा चंद्र दिया है तो शोभते, तो नभा चंद्रेण शोभते शोभते। अब दूसरा क्या, सा जलेन मुखम प्रक्षालयति, तो विमल दिया हुआ है तो क्या होगा? सा विमलेन जलेन मुखम प्रक्षालयति। राघवा विमानयान विमानयाने विहरति। फिर कंठा मौक्तिक हार दिया है तो क्या होगा? तृतीय व्यक्ति में कंठा मौक्तिक हारे शोभते। नभा सूर्य सूर्येण हो जाएगा, सूर्य का तृतीय व्यक्ति में सूर्येण प्रकाशते। पर्वत शिखरम अम्बुद माला दिया हुआ है, क्या हो जाएगा तृतीय व्यक्ति इसकी? अम्बुद मालाया, अम्बुद मालया आकर्षक दृश्यते। ठीक है, अब आगे आगे देखिए नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, भिन्न वर्ग से पदम चिनुत, चुनिए। अब जो अलग हो उसको चुनिए। जैसे एक उदाहरण से समझाया गया है, सूर्य चंद्र अम्बुद और शुक्र। अब देखिए सूर्य चंद्र और शुक्र तो ग्रह हैं, लेकिन अम्बुद बादल एक ग्रह नहीं है, तो क्या अलग क्या है? अम्बुद। तो यहाँ अम्बुद लिख दिया।
पत्राणि पुष्पाणि फलानि मित्राणि। अब पत्र, पुष्प और फल एक पेड़ की के, के पेड़ के पार्ट हैं, हिस्सा हैं। तो मित्र क्या है? मित्र अलग है, तो यहाँ आ जाएगा मित्राणि। फिर जलचर, खेचर, भूचर और निशाचर। जलचर, खेचर, भूचर ये एक, और निशाचर होते हैं राक्षस, ये अलग हैं, तो इसमें आ जाएगा निशाचर। गावा, सिंघा, कच्छपा, गजा। अब गावा, सिंघा और गजा ये सब किसके, कौन से, कैसे प्राणी हैं? भूचर पृथ्वी पर रहने वाला, और कच्छपा जल में रहता है, तो ये क्या आएगा? कच्छपा अलग है, भिन्न है, तो यहाँ कच्छपा आएगा। मयूरा, चटका, शुका, मंडूका। अब मयूर, मयूरा, चटका और शुका ये तो पक्षी है, और मंडूक मेढक क्या है? पानी में रहने वाला है, तो ये मंडूका अलग है, तो मंडूका आएगा। पुस्तकालय, पुस्तकालय, श्यामपट्टा और प्राचार्य। और शौचिका क्या होता है? शौचिका माने दर्जी, तो ये अलग है। पुस्तकालय, श्यामपट्टा, प्राचार्य ये एक स्कूल के पार्ट हैं, और शौचिका क्या है? दर्जी अलग है, तो शौचिका आएगा। लेखनी, पुस्तिका, अध्यापिका और अजा। अब इसमें सब क्या मिलता है? लेखनी, पुस्तिका, अध्यापिका एक है, अजा माने बकरी ये अलग है। ठीक है, इस तरीके से आपको भरना है। फिर आगे क्या है? प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। जैसे के वायुयानम यानम रचयन्ति, वायुयान कौन रचता है? तो क्या लिखेंगे उत्तर में? राघवः माधवः सीता ललिता चा वायुयाने रचयन्ति। ठीक, वायुयानम कम कम क्रांत्वा उपरि गच्छति, तो कहाँ जाएंगे वायुयान से? तो वायुयानम उन्नत वृक्षम तुंगम भवनम चाक्रांतवा उपरि गच्छति। आपने देखा था ऊंचे ऊंचे पेड़ों को, ऊंचे भवनों को पार करके वायुयान से आकाश में जाएंगे। ठीक है, वयम कीदृशा सोपानम रचयानम, हम सब कैसी सीढ़ी को रचेंगे, बनाएंगे? तो लिखा है वयम हिमवंतम सोपानम रचयाम। वयम कस्मिन लोके प्रविशाम, हम कैसे लोक में प्रवेश करेंगे? तो लिखा है, तो उत्तर कैसे लिखेंगे? वयम चंद्रलोके प्रविशाम, चंद्रलोक में हम प्रवेश करेंगे। किया हुआ है कि आगे और प्रश्न दिए हुए हैं। आकाशे कहा चित्वा मौक्तिक हारम रचयाम। आकाश में किससे मोतियों का हार बनाएँगे? तो इसका उत्तर लिखेंगे, आकाशे विविधा सुंदर तारा चित्वा मौक्तिक हारम रचयाम। सुंदर सुंदर तारों से मोतियों का हार बनाएँगे। ठीक है। केशाम ग्रहेशु हर्षम जनयाम। किसके घर को खुशियों से भर देंगे? तो लिखेंगे दुखित पीड़ित कृषक जनानाम। जो किसान है, दुखी पीड़ित किसान है, उनके घरों को हम खुशियों से भर देंगे। तो लिखेंगे दुखित पीड़ित कृषक जनानाम ग्रहेशु हर्षम जनयाम। अगला देखिए क्या है क्वेश्चन, विलोम पदानी योजयत, इनको मिलाना है, विलोम पद को मिलाना है। अब उन्नता, उन्नत का क्या होगा? उन्नत का होगा अवनत, तो इसको हम इससे मिला देंगे। ठीक है। फिर गगने, गगने का आकाश का पृथ्वी होता है, तो गगने का होगा पृथिव्याम। सुंदरा, सुंदर का असुंदर, देखिए मिल गया। फिर चित्वा, चित्वा का सोचकर विकी, चित्वा का होगा विकीर, दुखी सुखी, इसके हर्षा शोक, ऐसे मिलाना है। ठीक है। आगे देखिए क्या है, समुचित पद रिक्त स्थानानि पूरयत। अब आपको सही रिक्त स्थान में स, स, सही पद भरना है। ये विभक्तियां दी हुई हैं और ये एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। जो शब्द है उसका आपको, अगर जो वचन लिखा है उसके अलावा आपको दो वचनों को भरना है। एक वचन लिखा हुआ है, जैसे प्रथमा में भानु, भानु, इसके बाद क्या भरना है आपको, भानवाह। ठीक है। अब द्वितीय विभक्ति गुरु की दी है, गुरु का बहुवचन दिया है द्वितीय विभक्ति का, तो आपको क्या भरना है, गुरुम, गुरु, गुरून। ठीक है। फिर पशु, पशु का दिया है, पशुभ्याम द्वितीय वचन लिखा हुआ है, पशुभ्याम, तो आपको क्या भरना है, पशुना, पशुभ्याम, पशुभि। साधवे, साधुभ्याम, साधुभ्या। वटो, वटुभ्याम, वटुभ्या। गुरु, गुरुवो गुरुवाम। फिर शिशो, शिशो का क्या होगा? शिशो, शिशुओ और शिशुषु षष्ठी विभक्ति में आता है। फिर हे विष्णु, हे विष्णु, हे विष्णुवा। इस तरीके से आपको पूरे सारी सा, सातों विभक्ति और संबोधन मिला के हर मतलब जो शब्द दिया है उसका आपको वचन भरना है। इसके बाद आता है पर्याय पदानि योज्यत, जो पर्यायवाची शब्द हैं उनको आप मिलाइए। जैसे गगन को और क्या कहते हैं, उस गगन का पर्यायवाची क्या होता है? आकाशे। गगन का पर्यायवाची होता है आकाशे। विमले, विमले का क्या होगा? निर्मले, स्वच्छ। चंद्रा, चंद्र का निशा, चंद सॉरी चंद्रा का निशाकरा होगा। सूर्य, सूर्य का दिवाकरा होगा। और अम्बुद का जलद होगा, बादल होते हैं, अम्बुद का जलद होगा। ठीक, इस तरीके से आपका लेसन पूरा हुआ। उम्मीद है आपको लेसन समझ में आया होगा। अगर आपको कोई लेसन से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट्स बॉक्स में लिख के आप ज़रूर पूछें। धन्यवाद।